हेलो फ्रेंड्स मैं हुए इसमाल मनेरी और आप लोग देख रहे हैं आई वीजिन सिस्टेंस और सॉलुशन्स मैं आज आप लोगों को बताने जा रहा हूं कि वाइफाय कैमेरा वीड़ोट वाइफाय और वीड़ोट इंटरनेट कैसे देखा जा सकता है मैं अपको वीड़ोट चाड़ करता हूं अब मैं आपको लिचलता हूं और स्क्रीन के दा guess कि अपने मोबल में आप आई सी एस डवली यह एप इंस्टॉल कर दीजे मैं इंस्टॉल कर दिया हूं इसको ओपन कर लिया हूं इस इसे आप ऊपन करने के बाद लॉग इन करने के बाद इसमें प्लस सिम्बॉल है उसके इसके बाद जो उपर more option है more option पे क्लिक कीजए नीचे सबसे last AP mode connection है AP mode connection पे क्लिक कीजए इसके बाद आपके mobile में जो Wi-Fi camera है उसका hot spot शो करेगा यह hot spot यहां शो कर रहा है इसको connect कर दिजए यह automatic नहीं हो रहा है तो manually करने के लिए पूछ रहा है और यहाँ पर इसका password भी बता रहा है confirm कीजिए और manually अपने wifi setting में जाके इस camera का wifi connect कर दीजिए यह camera का wifi connect हो चुका है आपके mobile से आपके mobile में कोई internet नहीं connect है सिब camera का hot spot है वो connect हुआ है इसके बाद screen पर आपको बता है कि searching आपका camera सर्च हो रहा है थोड़ा time लगता है इसमें आप wait किजिए तो मैंने आप लोगों के लिए इस video को ट्रिंग किया है इसमें भूट time लगा था तो लीजे आपका camera connect हो चुका है अब आप इस camera के सारे function यूज़ कर सकते जैसे normal network से connect करके यूज़ करते है पैं टिल्ट कर सकते इसको camera के screen पर slide करके left slide करेंगे right slide करके up slide करके down slide करके इसको up down right left कर सकते हैं इसके memory में जो recording है आप वह भी प्ले करके देख सकते हैं function सारे वही रहेंगे जो आप नॉर्मली आपके wifi से या network से connect करके जो functions यसमें देखते हैं वही सारे functions होंगे लिए इसमें आपको internet की और wifi की ज़रूत नहीं पड़ेगे डारेक आप camera से आपके mobile को connect करके देख सकते हैं आप लोगों को मेरी वीडियो कैसी लेगी नीची comment section में जरूर बताईए like और share कर दीजे और मेरे चैनल को subscribe कर दीजे और bell icon दवाना ना भूले कर दो कर दो कर दो